तो welcome back to my YouTube channel and आज की वीडियो यार काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहने वाली है, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, वीडियो को पूरा देखना एंड वीडियो को लाइक कर दो एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दो वीडियो स्टार्ट होने से पहले। तो आप लोगों को मैंने कल एक वीडियो डाली थी जहाँ पे मैंने 21 मिनट्स में जो neyoo का मैटर है वो पूरा एक्सप्लेन किया था, जो भी neyoo से रिलेटेड हुआ था एंड जो भी हमारे को इंसिडेंट देखने को मिला एंड इसके ऊपर काफ़ी सारे लोगों के रिप्लाईज भी बताए थे। तो अगर आप लोगों को ये वाली वीडियो देखनी है तो सबसे पहले वो वाली वीडियो देख लेना, डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को लिंक मिल जाएगा, तभी आप लोगों को कॉन्टेक्स्ट जो है वो समझ आने वाला है। तो सबसे पहले हमारे को इसके बाद जो पूरी कम्युनिटी है वो neyoo के अगेंस्ट में देखने को मिली, जहाँ पे जो goldy Bhai है उनका हमें एक ट्वीट देखने को मिला जहाँ पे उन्होंने लिखा right guidance and right mentorship is often called off and made a troll. इसके साथ में वो ये चीज लिखते हैं कि वो काफी ज्यादा खुश है कि जो एस है उसको कैसे नरिश किया गया है, सबकी मेंटेलिटी सबके एक्शन के ऊपर क्लोज आई रखी जाती है बिगनिंग से। जहाँ पे उन्होंने बताया कि कुछ लोगों को ये रियलाइज करना चाहिए कि सिर्फ पैसा ही एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर वैल्यू ब्रिंग नहीं करता है, सही टाइम सही जो टीम है सही प्रोटोकॉल जो है वो होने चाहिए। एंड होप करते हैं कि इस बार जो थिंग्स है उनको लाइटली नहीं लिया जाएगा। एंड उनका ट्वीट आप लोग अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। एंड इसके बाद हमारे को उनका एक और ट्वीट देखने को मिला जहां पे वो ये चीज लिखते हैं if you are being disturbed by action of a kid on internet going against the civil laws and basic etiquettes you really need a therapist, what was he even thinking. And वो आप लोग स्क्रीन पे देख लो। एंड इसके बाद हमारे को उनका एक और ट्वीट देखने को मिला जहां पे उन्होंने बताया जो भी लोग क्लिप यूज कर रहे हैं Scout की कुछ सालों पुरानी, तो तब वो किसी भी ऑर्ग से एसोसिएटेड नहीं थे। Note this agenda can only be useful when things won't have a equal reaction, let action be called out to today's incident else everyone is the worst nightmare in the recent times too. And वो आप लोग स्क्रीन पे देख लो। एंड इसके बाद उन्होंने किसी का रिप्लाई करा जहाँ पे उन्होंने लिखा था अगर तेरे ओनर अपना काम कर रहे होते तो ये नौबत नहीं आती। एंड इसके बाद हमारे को उनका एक और ट्वीट देखने को मिला उन लोगों के लिए जो भी लोग डिफेंड कर रहे थे neyoo को, तो वहाँ पे वो ये चीज़ लिखते हैं जो भी लोग डिफेंड कर रहे हैं इस केस में neyoo को, तो ये सिमिलर केस है अगर आपकी बेटियां छोटी ड्रेस क्यों पहनती है, हम तो लड़के इंस्टिगेट होंगे ही, अबे तुम लड़कों को अगर बचपन में ही बेल्ट ट्रीटमेंट मिला होता तो कभी भी इस चीज़ के डिफेंस में एक भी शब्द नहीं निकलता। एंड इसके बाद हमारे को जो कुल्ला ग्रेट है उनके भी ट्वीट्स देखने को मिले जहाँ पे उन्होंने लिखा what the fuck Neyoo was thinking, that's very disturbing behaviour and if you are offended by a kid on internet then you need some treatment in urgency. And इसके बाद हमारे को जो Ankii पंत है उनके भी इस चीज़ के ऊपर रिप्लाई देखने को मिले। एंड वहां पर वो लिखते हैं यार कभी कभी उनको ये चीज़ लगती है कि जो लोग हैं वो बोलने से पहले बिल्कुल भी नहीं सोचते हैं, अगर तुम्हारे पास नंबर्स है तो तुम कुछ भी शिट नहीं बोल सकते हो, तुम्हारी कार तुम्हारे स्नीकर्स एंड तुम्हारे वॉचेज जो है वो तुम्हें रिस्पेक्ट नहीं लगे देगी अगर तुम्हारे को ये नहीं आता कि कैसे बिहेव किया जाता है, get help you definitely need it. And इसके बाद उनका हमारे को एक और ट्वीट देखने को मिला जहाँ पे वो लिखते हैं इसलिए जो पेरेंट्स है वो अपने बच्चों को गेमिंग में भेजने के लिए दो बार सोचते हैं, कोई भी चीज़ इस चीज़ को जस्टिफाई नहीं कर सकती जैसे उन्होंने बोला है, please think twice before talking, क्योंकि यार लोग जो है वो तुमको फॉलो कर रहे हैं स्पेशली किड्स, एंड वो आप लोग अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। एंड इसके ऊपर जो आरजी के ओनर है वो भी हमारे को ट्वीट करते हुए दिखाई देते हैं जहाँ पे वो लिखते हैं काफ़ी ज़्यादा डिस्कस्टिंग और क्रेजी है कि जो कार्निवल गेमिंग है वो क्यों उनको किक नहीं कर रही हैं। एंड इससे भी ज़्यादा क्रेजी ये है कि यार ये पहली बार ऐसा नहीं हो रहा है, एंड वो आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हैं। एंड इसके बाद हमारे को Sid भाई के भी कुछ ट्वीट्स देखने को मिलते हैं जहाँ पे उन्होंने लिखा है honestly lucky to have a fan that instantly call me out on the shit and make sure I mend my ways. गुस्सा आता है कभी फैंस और ओनर अगर गाली देते हैं तो, लेकिन ये दिन कभी नहीं देखना पड़ेगा। एंड इसके बाद हमारे को जो Sid भाई है उनकी एक क्लिप देखने को मिलती है जहाँ पे वो इस चीज़ से रिलेटेड बात करते हैं। तो काफ़ी लोग क्या कर रहे थे, Sid भाई एंड जो Scout है उनकी कुछ क्लिप्स को वायरल कर रहे थे एंड वो बोल रहे थे कि ये लोग भी अब्यूज़ करते हैं। तो इस चीज़ के ऊपर जो Sid है वो रिप्लाई करते हैं, उन्होंने क्या बोला वो आप लोग देख लो।
कि क्या बात है, अच्छा I think timing था अपना, काफी मजा आ गया। बाकी, बाकी कैसा सीन है ना, अभी मेरे को, मैं देखता हूँ, मैं देखो अभी बताता हूँ आपको क्या होगा। अभी जो भी हो रहा है उसको कवर अप करने के लिए मेरे गाली वाली देने वाले क्लिप्स लोग डालेंगे, Scout के गाली वाली देने वाले क्लिप्स को डालेंगे, समझ रहे हो, वो डालेंगे, मेरे को पता है, मेरे को दिख भी गया एक दो क्लिप्स, तो बहुत फर्क है। कितना भी उसको आप अपने लोगों को छुपाने का ट्राई करो, जो हम, हम मे भी हम टॉक्सिक होंगे, बट, uh, एक लाइन क्रॉस नहीं की कभी हम लोग ने। I don't think मैंने स्ट्रीम पे कभी किसी लड़की को गाली दी है या किसी को बोला है या समझ, मतलब वो समझ रहा हूँ मैं, आपकी फैन बेस एकदम गलत और गलीच फैन बेस तो थी, बट अभी वो सब ट्राई करोगे, जो करना है कर लो, जितनी ढूंढनी है मेरे क्लिप्स ढूंढ लो, बट, uh, एक लाइन कभी क्रॉस नहीं की। और गालियाँ दी है तो उन लोगों को दी है, और गंदी गंदी गालियाँ दी है, कभी ऐसा मैं पीछे नहीं हटाऊँ, गंदी गंदी गालियाँ दी है उन्हीं लोगों को दी है वो जो मेरे से आके भिड़े स्ट्रीम पे, कभी कोई लाइन क्रॉस नहीं की मैंने। तो कोई मतलब तुम किसी को बोलने की गरज नहीं है, कोई बोलता है तो बहुत गुस्सा आता है तुम लोग को, बट हो बहुत गंदगी है तुम लोग, बहुत गंदगी हो तुम लोग, डिफेंड भी कर रहे हो और मेरे गाली वाली देने के क्लिप्स भी डाल रहे हो, कुछ चीजें को डिफेंड नहीं किया जाता, बट कोई बात नहीं, तुम लोग से और कुछ मैं एक्सपेक्ट कर ही नहीं सकता, क्योंकि वही तुम लोग पैदाइशी गंदे हो तुम लोग, नथिंग एल्स। वही बोलना था मेरे को। बाकी I had super super much fun on my stream, मजा आ गया मेरे को। Uh, we are with you politics में अच्छे, अरे मतलब देखो प्रीतेश भाई, मैंने ऐसा कभी कुछ किया नहीं है जिससे मैं कैंसिल हो जाऊँ। देखो टॉक्सिसिटी, गालियां देना किसी को, माँ की गाली देना, बहन की गाली देना, ये हम लोग रियल लाइफ में भी करते हैं, राइट? ये रियल लाइफ में भी करते हैं, और वो मैं स्ट्रीम पे भी किया हूँ, तो वो क्लिप्स विप्स लोग डाल रहे हैं, ऑब्वियसली गुस्सा आता है कभी कभी, गाली डाल देता हूँ, बट एक लाइन कभी क्रॉस नहीं की मैंने अपने स्ट्रीम पे, ना कभी करूंगा। बट वो कुछ गंदा किया हुआ उस चीज को कवर करने के लिए मेरे क्लिप्स डालोगे, कुछ होगा नहीं, मेरे को डर नहीं है किसी चीज का। क्या होगा, ज्यादा से ज्यादा कोई ट्वीट डालेगा कि ये बहुत देखो कितना टॉक्सिक है, इसको देखो मत, कैंसिल नहीं होऊंगा मैं, जेल नहीं जाऊंगा मैं, समझ रहे हो? तो ऐसा कुछ कभी मैंने अपने लाइफ में किया नहीं है, तो मेरे को डरने की गरज नहीं है। बट अगर हुआ तो ऑब्वियसली मेरे को पता है कि मेरा, मैंने अगर कुछ ऐसा चुतियापा किया तो जो फैन बेस है मेरे चुतियापे को तो, अ, कवर अप करने का या डिफेंड करने का कोशिश नहीं करेगा ऑब्वियसली, बट मेरे को किसी चीज़ का डर नहीं है, मैंने ऐसा कुछ किया नहीं है। बाकी तुम लोग तो गंदे हो ही, तुम लोग को जो क्लिप डालने डालो, तुम लोग से और कुछ एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकता, तुम लोग यही करोगे। मतलब एक हद होती है गिरने की, हद, एक लेवल होती है गिरने की, तुम लोग ने सारे लेवल पार कर दिए है। इवन तो हम लोग में से कोई कुछ बोल नहीं रहा, मैंने कुछ बोला नहीं है, बट लेजिटिमेट गंदे हो तुम लोग, गंदे। कोई बात नहीं, will end the stream and I will play the stream, I will play a very special song at the end of my stream. Thank you very much, good night, see you tomorrow.
इसके बाद जो neyoo है वो भी इस चीज़ से रिलेटेड एक स्टोरी लगाते हुए दिखाई देते हैं, जहाँ पे वो लिखते हैं context is crucial when evaluating any situation, specially one involving serious allegation like racism. If someone is reacting to be called the racial slur, other inappropriate behavior. It's important to understand the full circumstance before making a judgment. If you are addressing a specific audience or a platform where the video is circulating, it might be helpful to clearly state your perspective and provide any evidence or context that support your version of event. This can help ensure the situation is viewed fairly and that your action are understood in the correct context. And वो आप लोग अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। एंड इसके बाद इस मैटर के ऊपर हमारे को रचित रू का भी एक ट्वीट देखने को मिलता है जो कि आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हैं। एंड आप लोगों का इस पे ओवरऑल क्या कहना है आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। एंड इसके बाद बात करें Spower से रिलेटेड, तो Spower के हमारे को कुछ मैसेज देखने को मिले जहाँ पे उन्होंने बोला कि एक मैसेज को शेयर करना था, कभी हम जीतेंगे कभी हम मारेंगे, कभी लकी तो कभी अनलकी, चौक हुआ लास्ट डे लेकिन नेक्स्ट इवेंट आ रहा है। एंड वो आप लोग अपनी स्क्रीन पे देख लो। एंड इसके बाद हमारे को एक ट्वीट देखने को मिला था Ankii बॉट के अगेंस्ट में, जहाँ पे किसी ने लिखा थोड़ा अनबायस्ड होकर कास्टिंग कर लिया कर, जानता हूँ कि तू गॉड लाइक में चले गया सबसे तू हेट करने लग गया है, बट भाई तुझे बायस्ड होने के पैसे थोड़ी ना मिलते हैं गॉड लाइक से, तो अनबायस्ड रहा कर एंड स्पेशली टी एक्स के अगेंस्ट में। एंड मैं तेरी शक्ल देखता हूँ जब तू टी एक्स को अप्रिशिएट करता हुआ दिखाई देता है, तो ये चीज़ मत करा कर। एंड इस चीज़ के ऊपर हमारे को Ankii बॉट रिप्लाई करते हुए दिखाई देते हैं, जहाँ पे वो बोलते हैं अगर तुम एक भी क्लिप मेरे को ये चीज़ की दिखा दोगे तो मैं अपनी कास्टिंग जो है वो हमेशा के लिए छोड़ दूंगा। जहाँ पे उन्होंने बोला कि जो कास्टिंग है वो अपने दिल से करते हैं एंड उसमें कोई भी बायसनेस नहीं लाते हैं। एंड वो आप लोग अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। एंड इसके बाद भी जो Scout है उनसे काफ़ी लोग उनकी चैट में neyoo से रिलेटेड लिख रहे थे, तो इसके ऊपर जो Scout है वो रिएक्ट करते हुए दिखाई देते हैं, उन्होंने क्या बोला वो भी आप लोग देख सकते हैं।
Congo Congo, thanks a lot, thanks a lot. एक सीसी पकड़ा गया। अरे यार देखो भाई, ये सब मैंने देखा नहीं है ना, मुझे घुसना है इन चीज़ों में, फॉरगेट it. इन सब मामलों में वो घुसना नहीं है। जो है ऊपर वाला देखता है, जो गलत करता है उसको वही मिलता है, सिंपल है
एंड इसके बाद जो Scout है वो बात करते हुए दिखाई देते हैं कि हमारे को क्या चेंजेस देखने को मिलने वाली है टीम एक्स पार्क में, तो इस पे उन्होंने क्या बोला वो भी आप लोग देख लो।
भाई। सेम टीम कौन रहेगा यार? Any changes by the way, congratulation. Yes भाई सेम रहेगा यार, कुछ चेंजेस नहीं होंगे, this is the same team. मैं यही बोलता हूँ, नेवर चेंज द लाइनअप जब आप अपने पीक पे हो, सीधी सी बात है। और हमें चेंज करने की क्यों, मुझे बताओ इंडिया का बेस्ट एंट्री फ्रैगर कौन है? Who is India's best entry fragger? आप बताओ। स्प्रे गॉड, बात खत्म, उसमें क्वेश्चन है ही नहीं, ठीक है। Who is India's one of the most consistent, consistent player? Ninja boys fragger, Ninja boys fragger, no doubt, Ninja boys exceptional है, एक्सेप्शनल है भाई, रेस्पेक्ट है, but Ninja boy is not entry fragger, वो असॉल्टर है, फ्रैगर है, ठीक है।
हाँ, कंसिस्टेंट प्लेयर कौन है? सारंग। हमारा फेवरेट क्लच मास्टर कौन है? हमारा हमारा सबसे क्लच मास्टर कौन है टीम का? कौन क्लच करता जाता है बार बार, सोलो बच के, ओवररेटेड बन के, टीम को बेट मार के, कौन करता है क्लच? एक प्लेयर को बोला गया था कि भाई तू बेटर है, टीम को बेट करता है, ओवररेटेड है, बट उसने प्रूव किया। हमारे चारों लौंडे टॉप फिफ्टीन फ्रैगर्स में थे, एक दो किल का डिफरेंस होगा मैक्सिमम। निंजा। और बहुत लोगों ने डाउट किया था शैडो को कि भाई शैडो तो अंडरडॉग है, क्या वो संभाल पाएगा चार लौंडों को? एक गेम खराब जाता तुम उसको गाली भर देते। भाई उस बंदे ने इतनी मेहनत करी है, अपना गन पावर इंप्रूव करा, हर चीज़ इंप्रूव करा। आज वो इंडिया का one of the best, one of the मेरे लिए तो बेस्ट आईजीएल है, हंड्रेड परसेंट। टीम जीती है मतलब बेस्ट आईजीएल हुआ ना, बात ही खत्म हो गई उधर।
एंड इसके बाद हमारे को काफ़ी लोग जो है वो सीजी से रिलेटेड भी स्पैम कर रहे थे Scout की चैट में कि जो सीजी है उन्होंने ड्रॉप क्लैश करा, तो इसके ऊपर भी हमारे को उनका फाइनल रिप्लाई देखने को मिला है, वो आप लोग अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं।
भाई वही चीज़ है, देखो तुम गेम में मस्ती मजाक बैंटर करो भाई, सब चलता है यार। देखो अभी बहुत लोगों ने सीजी को गाली भर दी थी टारगेट वारगेट का, यार मेरे को नहीं पता टारगेट था क्या था, जितना मुझे उसमें ने बताया था कि सीजी हटे वहाँ से उतरती है, गाड़ी लेके जाती है, हम भी वहाँ उतर गए, अनफॉर्चुनेट हो गया। तो हेट मत फैलाओ किसी को। बट हाँ बाकी मीरामार का मेरे को नहीं पता कि मीरामार में गाड़ी सीजी की रिवर्स कैसे आ गई थी, वो बाउल मेरे को नहीं पता, वो मेरे को समझा नहीं था, वो मेरे को थोड़ा सा डाइसी लगा, बट बाकी तो ठीक है, अपने लड़के यार, हेक्टर बहन तो सही है लौंडा अपना। You have come a long way you.
तो बस गाइस यार अभी के लिए मेरे पास इतनी न्यूज़ थी। एंड अगर आप लोगों को लगा हो कि यार वीडियो के अंदर आप लोगों को इन्फॉर्मेटिव या फिर एक भी इन्फॉर्मेशन नहीं मिली हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड वीडियो को लाइक जरूर से कर देना।